नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी के अच्छे परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी के लिए एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के, जिसके सहारे आप अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं। और कुछ एक बीमारियां हैं जैसे कि जोड़ों के दर्द, ये एक बहुत ही असहनीय पीड़ा के रूप में शरीर में होती है। जब भी शरीर में जोड़ों में दर्द होने लगता है तो हम उठने, बैठने, सोने, खड़े होने, हर तरीके से कष्ट को महसूस करने लग जाते हैं, यानी कि हमें बहुत दिक्कत होने लगती है और समझ में नहीं आता है कि इससे कैसे निजात पाई जाए। इसीलिए आज हम ये नुस्खा लेकर के आए हैं आप सभी के लिए, ayurvedic नुस्खे जो कि रोग को भगाने के लिए कारगर साबित होते हैं। मेथी, सौंठ और हल्दी बराबर मात्रा में मिला लेना है आपको और इसे पीसकर हर रोज सुबह शाम खाना खाने के बाद गर्म पानी से दो-दो चम्मच फंकी लेना है। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको अवश्य लाभ देखने को कुछ एक दिनों के अंदर ही मिलने लगेगा। दूसरा नुस्खा है, रोज सुबह भूखे पेट एक चम्मच कुटी हुई दाना मेथी में एक ग्राम कलौंजी मिला करके एक बार फंकी ले लें एक दिन में, और ख़ास करके सुबह लें खाली पेट तो सबसे ज़्यादा अच्छा होता है। तीसरा है, मेथी हमेशा सुबह खाली पेट ही लेना चाहिए। दोपहर और रात को खाना खाने के बाद आधा चम्मच पानी के साथ फांकने से भी सभी जोड़ मजबूत रहेंगे और जोड़ों का दर्द भी आपको कभी नहीं होगा। जी हाँ, मेथी दाना जोड़ों के दर्द के लिए रामबाण इलाज के रूप में कार्य करता है। इसके अलावा फोर्थ है, हल्दी, गुड़, पिसी दाना हुई मेथी और पानी बराबर मात्रा में मिला लेना है आपको। गर्म करके इसको इनका लेप रात को घुटनों पर करना है। इस पर पट्टी बांधकर रात भर बंधे रहने देना है, यानी कि घुटनों पर इसकी पट्टी बांध देनी है और रात भर रहने देना है। सुबह पट्टी हटा करके साफ कर लेना है। कुछ ही दिनों में आपको असर महसूस होने लग जाएगा कि आप स्वस्थ होने लग गए, आपकी प्रॉब्लम दूर होने लग गई घुटनों की। नंबर फाइव है, अलसी के बीजों के साथ दो अखरोट लेने से जोड़ों के दर्द से आपको राहत मिल जाएगी। जी हाँ, अलसी के बीजों के साथ दो अखरोट लेना है आपको हर रोज। आप देखेंगे कि आपके जोड़ों का दर्द जो है वो छूमंतर हो जाएगा। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।